असलाम अलेकूम नमस्कार सस्रिकाल आदाब दोस्तो यदि आप भी कतर में रहते हैं और कतर के एहम तरीन खबरों से रूबरू होना चाहते हैं तो ये वीडियो को बिने स्क्रिप के पूरा देखिएगा और यदि मेरे चैनल पे आप पहली बार आए तो चैनल को करके बेल ऐकन को प्रेस कर दीजीए ताकि आने वाली वीडियो की नौट्फिकेसर अब को मिल सकें तो दोस्तो आँज की सबसे जो बड़ी हा रही है वो कना रे रही है वह खबर आ रही है वहाँ पर fruits को लेकर यह सबजी को लेकर मतलब दोस्तों जो भी fruits वहाँ दुकान वाला बेचेगा सभी की दाम वहाँ पर government ने वहाँ fix कर दिया है जैसे कि दोस्तों आप लिस्ट में देख सकते हैं इसका official website भी आप देख सकते हैं सारे फलो का दाम को fix rate कर दिया गया उससे ज्यादा वो नहीं ले सकते हैं अगली दोस्तों जो खबर आ रही वो भी Qatar Airways की तरफ है तरफ से जोस्तों जैसे कि आपको पता है बहुत से लोगों ने लोग डॉन से पहले बहुत से टिकट लिया था जिनमें से जो लोग घर जाना चाहते थे या फिर घर वापसी करना चाहते थे सभी ने टिकट लिया था पर दोस्तों वो घर नहीं जा पाएं तो दोस्तों आपने लिए अच्छी खबर यह है कि वही टिकट से दोस्तों आप बाद भी सफर कर सकते हैं यह Qatar government ने बोल दिया दो साल तक इसकी validity रहेगी आप दो साल तक इसमें कहीं जिनके पास जिनके पास गाड़ी वगएरा है जो टेक्सी वगएरा यूज करों दो लोग से जादा वहाँ पर आप सफर नहीं कर सकते हैं पर उसमें भी दोस्तों नियम कानून होगे उसमें सी आपका रिस्दार होना चाहिए और जो driver चलाने वाला होगा वो आपके खुद के फैमिली मेंबर का होना चाहिए दूसरे लोग यह जी driver है तो आप नहीं चलवा सकते हैं मतलब मतलब तीन फैमिली आप दो लोग से जादा नहीं चल सकते हैं और दोस्तों यदि आप थोड़ी छूट दी गई है एंबुलेंस के लिए और वाइकल और मिनिस्ट्री पब्ल अब इत की छुट्टी के एलाउंस होगी है तो दोस्तों इत की छुट्टी होगी वहां पर चीट की छुट्टी दोस्तों नहीं स्तारिक से लेकर 28 और 30 मलें 28 को ओपन हो जाया एक कंपणी कुछ जगा 30 को होगा तो दोस्तों यह कुछ अप्देट थी जो कतर से आ रही थी तो मिलते साथ ही इसी तरह के नेक्स्ट अपडेट को लेकर तो मिलते अभी के लिए दोस्ते अतने तब तक ले जाहिन, अल्लाहाफिस, टेक क्यार